दोस्तों हम सभी जानते हैं कि कॉफी एक पॉपुलर पेपदार्थ है जिसे उसकी खुस्बू और स्वात के लिए जरने जाता है आम तोर पर लोग इसे ताज़गी और सुर्थी पाने के लिए इसका सेवन करते हैं दोस्तों रोजमर्राख जीवन में बड़े सौक से पी जाने वाली कॉफी के फायदे और नुक्सान दोनों के जनकारी होना बेजरूरी है दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कॉफी के फायदे और नुक्सान दोनों बताऊंगा तो जलिए सुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले कॉफी का प्रयोग सरीर में रोजा और शुर्थी बढ़ाने के में किया जाता है। जरसल कॉफी में मौझूद कैफीन दिमाग की तंद्र को एक्टिवेट बढ़ाने के लिए किया जाता है। अगर दूसरे फाइदे के बारें बात करने तो कफी डीवर को डेमेज होने से बढ़ा जाता है। दूस्तों यह लिवर ने बहुत साहब होता है। और अगर चोत् urban करने तो यह तंह तना को कम करने साधागा अफ्म भ्हमदगा निभादा है इसमें काफीन होता है इसका dorad सेवन करने से आलपा रिमाईलेज नमक एंजायम में बढ़ा होता है कफी का यह गुण्ड तना को कम करने में मढँद करता है और अगर पांते फार्दे के बारे में बात करने तो एक स्टाडी के अनुसार उजाना दो कॉफी पीने से इंड्रोमेट्रियल कैंसिर का जोखिम भी कम हो जाता है इसके भी प्रीत और कोफी के नुक्सान के बारे में बात करने तो इसे सकते हैं हमें अधिक कोफी का निक सेवन करने से अनिद्रा यानि नीद्रा आने की समस्या हो सकती है और अगर दूसरे नुकसान के बारे में बात करें तो इसके अजिक से वन से डिस्फोरिय नमक बिमारी हो सकती है इसमें हमें खुशी का अभाव हो जाता है जिसके हम हमें साउधास रते हैं इसके अलावा दोस्तों इसमें घबराहट चिंता होना धड़कन करकेज होना जी में चलाना आधी हो सकता है तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको कोफी से होने माले फारे और नुसान दोनों बताए अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करेगा और कमेंट करके बताएगा या पको या जनकार कैसे लगी और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना बिल्कूल इसमत भूलेगा लो कि मैं से लगए से लगए अपर जाएगा जाएगा नुका जाएगा जास अबाएगा जास बास इतना ही वो जाले में लेकने बिल्ग उसाथ लिये बाएगा